इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Thiopred 80 Injection एक प्रकार की दवा है जिसे स्टेरॉइड कहा जाता है। इसका उपयोग संधि विकार, अस्थमा, गंभीर एलर्जी प्रतिक्रियाओं और आपकी आंखों और त्वचा को प्रभावित करने वाली स्थितियों सहित विभिन्न स्थितियों के इलाज के लिए किया जाता है। Thiopred 80 Injection आमतौर पर आपके डॉक्टर द्वारा नस, जोड़ या मांसपेशियों में इंजेक्शन के रूप में दिया जाता है। आपको दी जाने वाली राशि इस बात पर निर्भर करेगी कि आपके लिए क्या इलाज किया जा रहा है और आपको अपने लक्षणों को नियंत्रित करने की कितनी आवश्यकता है। यदि आप घर पर इस दवा का उपयोग कर रहे हैं तो अपने डॉक्टर से इसे सही तरीके से करना सीखें। आपको हमेशा निर्धारित मात्रा में ही लेना चाहिए। अधिक खुराक न लें या इसे अधिक बार उपयोग न करें। अधिक खुराक लेने से आपकी स्थिति में तेजी से सुधार नहीं होगा और आपके साइड इफ़ेक्ट का खतरा बढ़ जाएगा। अच्छा महसूस होने पर भी इसे नियमित रूप से लेते रहें। इस दवा को अचानक बंद न करें क्योंकि आपकी स्थिति और खराब हो सकती है। इसे हमेशा धीरे धीरे रोकना चाहिए। इस दवा के सबसे आम Side effects में मतली, सिरदर्द, चक्कर आना, पसीना और आपके हाथों या टखनों में सूजन यानी कि एडिमा शामिल हैं। यदि ये दुष्प्रभाव आपको परेशान करते हैं या दूर नहीं होते हैं तो आपका डॉक्टर उन्हें रोकने या कम करने के तरीके सुझा सकता है। स्टेरॉइड संक्रमण से लड़ने की आपकी क्षमता को भी कम कर सकते हैं, इसलिए ऐसे लोगों के पास रहने से बचें जो खसरा, चिकनपॉक्स या फ्लू जैसे संक्रमण से गुजर सकते हैं। इस दवा का उपयोग करते समय एक जीवित टीका प्राप्त न करें। स्टेरॉइड बच्चों के विकास को प्रभावित कर सकता है। इस दवा का उपयोग करने से पहले आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए कि क्या आपके पास भंगुर हड्डियां यानी कि ऑस्टियोपोरोसिस, मूड विकार, उच्च रक्तचाप या यकृत रोग है। इसके अलावा अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या आपको मधुमेह है। यह दवा रक्त शर्करा के स्तर को बढ़ा सकती है जिससे मधुमेह बिगड़ सकता है। कई अन्य दवाएं इस दवा को प्रभावित या प्रभावित कर सकती हैं, इसलिए अपने चिकित्सक को अन्य सभी दवाओं के बारे में बताएं जिनका आप उपयोग कर रहे हैं। यह सुनिश्चित करने के लिए किया जाता है कि यह उपयोग करने के लिए सुरक्षित है। आपको अपने डॉक्टर को यह भी बताना चाहिए कि क्या आप गर्भवती हैं, गर्भवती होने की योजना बना रही हैं या स्तनपान करा रही हैं। यदि इस दवा का उपयोग लंबे समय तक किया जाता है तो आपसे blood sugar, blood pressure, bone density की नियमित निगरानी के साथ साथ आंखों की जांच के लिए कहा जाएगा। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।